गाँव में खाली वही करिए, मुर्गी चरैये, सुअर चरैये, सुरैया मर गए, पठिया मरेगो, पठिया वाला मर गए। आप बताओ कहाँ से फायदा होता है? बेटी ब्याह करे है तो हम।
यह बोलो दादा कि रघुवर सरकार के हमनी दामोदर नदिया में गढ़ दिलियो हमनी, इसलिए कि तो रघुवर तो एबे नया सरकार युवक सरकार तो हमनी जीतेबे। और दादा हमनी बोल दो अगर ना हमनी जीतेबे तो तोरा यार अरब सागर में लगा के हमनी बोहा देबो यार, की करबो दादा।
safar naya Bharat के इस नए सफ़र में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि अभी आप देख पाएंगे ये हजारीबाग का समाहरणालय है और उसी के सामने यहाँ पे हम खड़े हैं। और यहाँ पे इसीलिए खड़े हैं क्योंकि आप इधर यदि देखेंगे तो इधर यहाँ पे धरना प्रदर्शन पर बैठे हुए हैं। धरना प्रदर्शन पर कौन बैठे हुए हैं ये भी मैं आपको बता देना चाहूँगा। ये धरना प्रदर्शन पर ये लोग बैठे हुए हैं जो पढ़े लिखे बेरोजगार लोग हैं। पढ़े लिखे बेरोजगारों का यहाँ पे धरना प्रदर्शन है। और ये वैसे छात्र हैं जो तीन साल, चार साल, पाँच साल, छः साल से अपना पढ़ाई कर रहे हैं, एक उसी विश्वास के साथ, एक उसी उम्मीद के साथ, एक उसी जज्बा के साथ और एक उसी जुनून के साथ कि शायद झारखंड के सरकार हम सभी के आवाज़ को सुने और हम सभी के स्थिति को भी देखे ताकि हमारा भी उत्थान हो सके, हम भी कुछ अच्छा कुछ कर सके। मैं बता देना चाहता हूं कि हजारीबाग में ग्यारह दिसंबर को झारखंड के मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन जी का आगमन भी हुआ था, लेकिन उस पूरे रैली में इन सारे स्टूडेंट के बारे में क्या कहा गया जानते हैं? जो चार साल से पढ़ रहे हैं, पाँच साल से तैयारी कर रहे हैं, सभी को आप देख पाएंगे। इन लोगों के बारे में जब बात आया स्टूडेंट के बारे में तो मुख्यमंत्री साहब ने कहा कि आप सभी पढ़ाई तो किए हैं, आपको पैसा ही कमाना है ना, तो पैसा आप मुर्गी पाल करके भी कमा सकते हैं, पोल्ट्री फार्म खोल कर भी कमा सकते हैं, आपको पैसा ही कमाना है। मुख मुख्यमंत्री साहब ने कहा कि आपको पैसा ही कमाना है तो आप मछली पालन भी कर सकते हैं, आप सुअर पालन भी कर सकते हैं, उसमें भी पैसा कमाइएगा, वो भी कर सकते हैं। और इन सारे लोगों के रोजगार के विषय में एक भी बात नहीं कहा गया। भैया इन सारे लोगों से मैं पूछना चाहूँगा कि आखिर भेड़ ही पालन करना था, बकरी ही पालन करना था, मुर्गी ही पालन करना था, तो आखिर पढ़ने का आश्वासन क्यों दिया गया है? मैं यहाँ पे इन सारे लोगों से बात करूँगा। यहाँ पे ये सारे लोग सारा कुछ छोड़ करके यहाँ पे बैठे हुए हैं। इन सभी लोगों का भी जिम्मेदारी है। ये सारे लोग सिर्फ हजारीबाग से नहीं बल्कि दूर दूर से, दूसरे दूसरे जिला से भी यहाँ पे आए हुए हैं, जैसे गिरिडीह, चतरा, बोकारो, धनबाद वगैरह से भी यहाँ पे आए हुए हैं। मैं बात करूँगा, ये सारे लोग अपने घर से जब बाहर आए थे तो अपने एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट ये सभी जब घर से बाहर निकले थे कि हजारीबाग जा रहे हैं, तो इनके भी आंखों में अपने माँ बाप का सपना था कि हम घर से जा रहे हैं हजारीबाग और लौटेंगे तो सफल बन करके लौटेंगे। लेकिन जब झारखंड की सरकार कहता है कि मुर्गी पालो और बकरी पालो, तो इन सारे युवाओं का जो उम्मीद है उस पर पानी फेरा जा रहा है। मैं यहाँ पे बात करना चाहूँगा भैया, जैसे आप लोग यहाँ पे सारे पढ़े लिखे युवा हैं और धरना पर बैठे हुए हैं, क्या आखिर आप लोग कहना चाहते हैं?
देखिए एक बात क्या बोलबो हम, देख हम मैट्रिक कर लियो, इंटर कर लियो, बी ए कर लियो, एम ए कर लियो, पी एच डी करे थियो, एक से बड़का को पढ़ैया हो ना। भोरे भोरे हाथ जोतलियो, गाँव से आवे थियो समझली, हाथ जोतलियो, आप जाके ओकर में लगेबो कुछो तो हम पढ़बो करैयो तो माँ बाप दिलो पैसा, पैसा गलो बेटा तोर उम्र हो गलो पैसा ना दिए पारबो, तो गुड़ बेचैयो, तो गुड़ बेचैयो, आलू बेचैयो, बेच, बेच के पढ़ैयो। अब पाँच साल में फॉर्म निकल, फॉर्म निकल भर लियो, परीक्षा दिलियो, एक सौ उनतीस क्वेश्चन सही लियो, खुश हो गलियो, तो पास करबो पास करबो पास करबो, साला फेल कर दिलो। घरा गेलियो, घरा में बोला अरे पढ़ी उढ़ी ना रे छोड़ा भाई तो हो गला। तब गेलियो तेईस तारीख के रांची गेलियो, सब आदमी हमीन चंदा करके गेलियो, बड्डी मार मारलो, लाठी लाठी मारलो, हमरा मारलो, भाईक मारलो, बहिनिक मारलो, पहिने पहिने ना वो गोरखिया लठिया ओकरा साला मारे, हम ले मार ले मार ले अफसर बनबो ने एकरो ना छोड़बो ककरो ना छोड़बो। कहलो अच्छा ठीक हो। ता हमीन गेलियो ओकर पास, ओ का नाम ओकर टकले टकले हमर जैसन हो अमिताभ चौधरी के पास गेलियो, ता कहो मुस्कुराइए देखिए हमर थथुनुआ, सब तो थथुनुआ देखा जा रही हो, ओकर देखो थथुनुआ नहीं, देख हमीन पढ़ लियो लिख लियो परीक्षा दिलियो, अच्छा हेमंत के हमीन ले लियो, हमीन वोट दिलियो, हम वोट दिया हेमंत को, हमारे भाई लोग वोट दिया, और आज बैठ गया है हेमंत हमारे बड़ भाई का मुखिया, लेकिन हमारे बात न सुने। सुन हेमंत तोरा हरा देबो अगर तू हमारा बतिया ना सुन भी जान ले। अच्छा हमीन कर लियो तैतालीस दिन से वहां पर गुड़ चूड़ा खा के प्रोटेस्ट, अंग्रेजी में कहती हूँ ओकरा, कल उनचास गो आदमी के हटेले हो, देखला हमीन का ताकत, आप तू देख ला हमीन का ताकत, तोर बलबा भी हटल नहीं, तोरा भी झारखंड से भगा देबो हमीन है अमिताभ चौधरी सुन ले। और हेमंत बोल दियो अगर तुम्हारे बतिया ना सुन लेने तोरा हरा देबो हमीन, तू जान ले। तो हमारा यही कहना हो कि परीक्षा में true and fair and transparency लाना बहुत जरूरी है, और झारखंड फॉर झारखंडी ये भी करना जरूरी है। इस स्लोगन ले लो बड़का दा। अच्छा कह लो उन्नीस सौ बत्तीस खतियान करवाओ ना कर लो, और देख उत्तर प्रदेश के तो छत्तीसगढ़ के तो फल्ला फल्ला जगह से आदमी आ गल थून। अच्छा बोल सब डी सी कहाँ के यहाँ पर है, कहाँ का आदमी है? सब उत्तर प्रदेश का, ठीक है पढ़ा लिखा है मान रहा है। तो झारखंडियन कहाँ जथिन हो, कहीं जथिन तो हम गाँव में खाली वही करिए, मुर्गी चरइए, सुअर चरइए, सुरैया मर गए, पठिया मरे गो, पठिया मर गए। अब बताओ कहाँ से फायदा होता है? बेटी ब्याह करे है तो हम सब सोच ले ही कि दो सौ बावन को पोस्ट हो ओकर तू बेस एग्जाम ले और नौकरी दे, और पंद्रह सौ जे सचिवालय ला हो ओकरो दे ओकरो ले, तू पाँच लाख मत दे रोजगार हम इनके, समझ ली। लेकिन दो सौ बावन पोस्ट के सही से ले और जे एस एस सी के निकाल और एक रद्द कर और फिर से परीक्षा ले। इतने कहियो। जय जोहार, जय बिरसा।
तो जैसा कि आपने यहाँ पे देखा कि एक उम्मीद कि पाँच लाख रोजगार तो आप नहीं दे पाएंगे, वो बाद की बात है, लेकिन हेमंत चाचा पहले ये जो दो सौ बावन पोस्ट जो दिए हैं, शायद इस पर भी ज्वाइनिंग हो जाए बढ़िया तरीके से, तो ये युवा जो यहाँ पे एक उम्मीद के साथ बैठे हुए हैं ना, इनका भी सपना साकार हो पाएगा और ये भी झारखंड के विकास में एक अहम योगदान निभा सकेंगे। क्या कहना चाहेंगे भैया आप?
दादा हम यह कहल चाहो कि हमनी जितना गोटा यहाँ सब ही है, हमनी मेहनत करके आंदोलन करके हेमंत सोरेन दादा के जीते लिए, ये सोच के कि एक युवा सरकार एते तो हमनी युवा लोग के अथी होते है। छठा jpsc ना रद्द करलथुन हेमंत हद होतिम कलको कि हम एबो तो पूरा रद्द कर देबो, उ एलो ज्वाइनिंग कर दिलो। दादा तोनी वोट दिलियो हो ठीक ना, और हमनी बोहा के दामोदर नदिया में गड़लियो रघुवर सरकार के। इतना दूर से प्रार्थना करियो दादा कि एक पेपर रद्द होले यूपी में और देख सरकार वहने दिलखिन तुरंत पूरा पेपर वे लीक जे होले से पूरा परीक्षे रद्द कर दिलथिन। दादा यते तैतालीस दिन से पूरा पर प्रमाण पर प्रमाण दिले यो, वो एम आर ला प्रमाण दिले। आजकल हमारे अध्यक्ष जी के भाषण में खाली मुस्कुराए वाला वो। हमने ये भी दिलियो दादा कि देखी प्रमाण उनचास आदमी के कल को कि ना सच में गड़बड़ी होलो, अबरी कते प्रमाण दियो दादा, जांचो तो हनिए करे हैं, गड़बड़ियो तो हनिए करे, मैंने चोरो तो हनिए करे हैं, जांचबो तो हनिए करे हैं। तो दादा हमनी किए किए, हमनी गोरखिया किए वोट दो यो दादा, पढ़ो लिखो यो। माँ बाप हमनी के, हमनी माँ बाप गाय पालो है, भेड़ पालो, बकरी पालो है, और मैं सोचो कि मेरे बेटे में पढ़ के सरकारी नौकरी करे। दादा तो जहाँ जाए वहाँ आवो कहीं कि भेड़ पालो जी, गैरेज खोलो जी। दादा एते पढ़ लिया दादा, एते पढ़लूँ दादा, गैरेज खोले खातिर नहीं तोरा वोट दिलियो दादा, हमनी झारखंडी ही है। हेमंत दादा से यह हमनी प्रार्थना करो झारखंडी ही हो, हमनी जीतेलियो दादा। तो हमनी यह मांग करो कि सातवां jpsc में तो अखिया के सामने आ गलो दादा कि इतना इतना एकरा में अनियमितता है, वो एम आर है, कम नंबर वाला पास होले, ज़्यादा नंबर ला ज़्यादा नंबर ला के फेल, कम नंबर ला लिख कर
आप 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 पास किए कि नहीं पीटी में?
ना। एक सौ छब्बीस नंबर है, हम नहीं पास कर पाए हैं पीटी में।
अच्छा, आप ओ एम आर बढ़िया से भरे थे?
बिल्कुल वो एम आर भर लिया दादा,
बढ़िया से भरे थे इसीलिए नहीं हुआ, क्योंकि जो बढ़िया से नहीं भरा था उसका हो गया है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जो बढ़िया से नहीं भरा वही हो गया। तो हम यहाँ जितना भैया जितना भैया लोग हैं हम पूछल चाहे, आ भैया आप लोग मुर्गी पालिएगा हो?
हाँ? आप लोग भेड़ पालिएगा हो? आप लोग हेमंत दादा कह दीजिए कि आप लोग, ए दीदी लोग भी यहाँ बैठल है, हमारे दीदी बैठल है, ठीक ना? आप लोग पूछिए कि क्या कोई गैरेज खोले चाहते हैं हो? हम लोग क्या चाहते हैं? हम लोग परीक्षा चाहते हैं। तो वही हेमंत दा कहते हैं कि हम लोग नहीं आपका बैर बकरी पारे खातिर हमनी तोरा चल लियो और हमनी पढ़े खातिर हमनी हमनी नौकरी चाहिए हो। दो सौ बावन पोस्ट आयल है तो दो सौ बावन फ्रेश से करा दे दादा, ये रद्द कर। और ये जे हमार टकला jpsc चेयरमैन हो, जे स्टूडेंट के कुछ ना बुझो, एकरा जेल भेज दादा, ये बहुत बड़ा भ्रष्ट आदमी हो दादा, स्टूडेंट के कुछ ना बुझो। हेमंत सोरेन दादा से गोट। और दादा यह बोलो दादा कि रघुवर सरकार के हमनी दामोदर नदिया में गढ़ दिलियो हमनी, इसलिए कि तो रघुवर तो एबे नया सरकार युवक सरकार तो हमनी जीतेबे। और दादा हमनी बोल दो अगर ना हमनी जीतेबे तो तोरा अरब सागर में लगा के हमनी बोहा देबो यार, की करबो दादा, ठीक ना?
क्योंकि यहाँ पे यदि देखा जाए तो सरकार को युवाओं की ताकत का एहसास नहीं हुआ है और युवा शक्ति क्या होता है इसके बारे में शायद हेमंत सरकार को पता नहीं है। एक बार युवा शक्ति को दिखाना होगा और उनको दिखाना ये भी होगा कि युवा यदि हंगामा पर उतर जाए और युवा अपने शक्ति का प्रदर्शन बेहतरीन तरीके से कर पाए तो सरकार भी हिल जाएगा और सरकार की कुर्सी भी चरमरा जाएगी। यहाँ पे और भी बात करना चाहूँगा, यहाँ सारे युवा हैं, क्या कहना चाहेंगे भैया आप?
हेमंत सरकार से आग्रह है कि वो jpsc परीक्षा को रद्द करे और जो हमारे चेयरमैन हैं jpsc के अमिताभ चौधरी जी, उनको पद से हटाया जाए। स्वच्छता पूर्वक होनी चाहिए। जो छात्र यहाँ बैठे हुए हैं जिनका रिजल्ट नहीं हो पाया है, कम नंबर वालों का रिजल्ट हो गया है और ज़्यादा नंबर वाले रिजल्ट नहीं हो पाया है, अतः हेमंत सरकार से आग्रह करते हैं कि वे इस परीक्षा को रद्द करें और फिर से परीक्षा लेने का काम करें।
तो सभी का यही अनुरोध है कि शायद जो परीक्षा लिया गया है वो बेहतरीन तरीके से नहीं लिया गया है, यदि अच्छे तरीके से लिया जाए तो बहुत अच्छा रहेगा। बोलिएगा, आइए थोड़ा सा आगे, थोड़ा सा जगह बना लीजिए। तो यहाँ पे जैसा कि आप जानते ही होंगे कि बहुत जगह ऐसा भी हुआ है, जैसे लोहरदगा में एक क्लास में सारे स्टूडेंट को पास कर दिया गया है। तो भैया क्या कहना चाहेंगे आप?
मैं सरकार से आग्रह करता हूं कि जितना जल्दी हो सके ये सातवीं jpsc को रद्द करे, नहीं तो युवा लोग इतना आक्रोशित हो जाएंगे कि अनहोनी को अनहोनी कर देंगे। इसलिए मैं सबसे निवेदन करता हूं कि जितना जल्दी हो सके सा, सातवीं jpsc को रद्द करे किसी भी हाल में, क्योंकि हम लोग प्रूफ प्रमाण दे दे के थक चुके हैं। क्या सिर्फ हम लोग प्रूफ प्रमाण देने के लिए यहाँ बैठे हुए हैं? जीवन भर प्रूफ प्रमाण करेंगे, जीवन भर खाली पढ़ाई करेंगे हम लोग? सिर्फ पढ़ने के सिवा और कुछ काम नहीं है हम लोग को है? शादी ब्याह करना है। कितना लड़का लोग अभी तक शादी नहीं किया है, सोचा कि जॉब होगा तब शादी करेंगे। कब करेगा शादी है? चालीस साल से ऊपर सब हो गया है, क्या करेगा सब? युवाओं के साथ खेलना बंद करो, नहीं तो फिर हम लोग खेल दिखा देंगे।
इसलिए jharkhand sarkar से मैं आग्रह करता हूं कि किसी भी कीमत पर सातवीं jpsc को रद्द करे। यही बार बार बोलूँगा, सातवीं jpsc रद्द करो तो रद्द करो,
रद्द करो, रद्द करो। तो
रद्द करो,
जैसा कि
jpsc रद्द करो, jpsc रद्द करो,
रद्द करो, रद्द करो, रद्द करो, रद्द करो, jpsc पीटी रद्द करो, jpsc पीटी रद्द करो, अमिताभ चौधरी शर्म करो, राज्यपाल न्याय करो, महामहिम न्याय करो, मुख्यमंत्री न्याय करो, छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करना बंद करो, छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करना बंद करो।
हेमंत सोरेन हाय हाय।
सातवीं jpsc पीटी रद्द करना होगा, करना होगा, करना होगा। सातवीं jpsc पीटी रद्द करना होगा, करना होगा, करना होगा। अमिताभ चौधरी इस्तीफा दो, इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। अमिताभ चौधरी इस्तीफा दो, इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। युवाओं के साथ न्याय करो, न्याय करो, न्याय करो। झारखंडियों के साथ न्याय करो, न्याय करो, न्याय करो। हेमंत सोरेन न्याय करो, न्याय करो, न्याय करो। मुख्यमंत्री न्याय करो, न्याय करो, न्याय करो। jpsc होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। jpsc सचिव होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। jpsc अध्यक्ष होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। अमिताभ चौधरी होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। छात्रों के साथ खेला बंद करो, बंद करो, बंद करो। छात्रों के साथ क्रिकेट खेलना बंद करो, बंद करो, बंद करो। झारखंडियों के साथ क्रिकेट खेलना बंद करो, बंद करो, बंद करो। अमिताभ चौधरी हाय हाय, हाय हाय हाय। अमिताभ चौधरी शर्म करो, शर्म करो, शर्म करो। हेमंत सोरेन न्याय करो, न्याय करो, न्याय करो।
तो जैसा कि यहाँ पे देखें, ये सारे युवा हैं और वैसे युवा जिनके आंखों में सपना है कि शायद हम भी सरकारी नौकरी करें और हम झारखंड का विकास कर पाएँ। जैसा कि झारखंड का विकास अभी चरमराया हुआ है, गिरा हुआ है, डगमगाया हुआ है, विकास बढ़िया से नहीं हो पा रहा है। और यहाँ पे ये सारे युवाओं का यदि भर्ती होता तभी तो विकास होता, लेकिन पता नहीं हेमंत चाचा कहाँ पे सोए हुए हैं, उनको आंखों में और कानों में अभी तक जू भी नहीं रेंग रहा है। तो मैं बात करना चाहूँगा भैया, जैसा कि ग्यारह दिसंबर को हजारीबाग आए थे, लेकिन वो अभी तक कोई स्टूडेंट को लेकर के बात नहीं किए या फिर jpsc को लेकर के बात नहीं किए, तो क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, पहले भी हम लोग इस हजारीबाग की धरती से ऐसा हुंकार किए हैं कि पिछले सरकार को अपना सीट बचाना, रघुवर दास अपना सीट बचाना भूल गया। हम लोग जाके जमशेदपुर पूर्वी में उनको हराने का काम किए। मैं यही बताना चाहता हूं कि मुख्यमंत्री महोदय से कि ये जो धरती है ये क्रांति की भूमि है, ये अर्पण की भूमि है। इसलिए छात्रों के साथ जो न्याय है वो न्याय करिए, अन्याय नहीं करिए। ये जो jpsc का जो मामला है, ये मामला लगभग चालीस पैंतालीस दिनों से है। अगर jpsc अपने आप में साफ और सुथरा है तो फिर चालीस जो बयालीस बच्चों का जो अयोग्य घोषित जो किया है वो क्यों किया? ये तो सवाल का घेरा में खुद आता है। दूसरी बात है, जो व्यक्ति खुद आरोपी हो, दो सौ करोड़ रुपए घोटाले का आरोपी हो, उस व्यक्ति को jpsc का चेयरमैन बना देना, ये यही है कि खजाना जो है सो चोर के हाथ में दे देना। आज जब आंदोलन पिछले पिछले बार जब रांची में आंदोलन हो रहा था, हमारे साथी गए हुए थे, हमारे सभी साथियों पर लाठीचार्ज हुआ, वो आप लोगों ने देखा। ये लाठीचार्ज करके छात्रों की आवाज़ दबाना चाहते हैं। मेरा इस सरकार से यही कहना है कि जब जब छात्र बोला है राज शासन डोला है। हम लोग लगातार इस धरती से आंदोलन करते रहे हैं। पिछली बार जब हम लोगों ने आंदोलन किया, बीस हजार की संख्या में इसी भूमि पर, इसी जगह पर हम लोग आंदोलन किए थे। उस दिन से रघुवर दास की सरकार का पतन प्रारंभ हो गया था। आज मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो धरती है, हजारीबाग की धरती, ये धरती कील का काम करेगी। जो आखिरी कील होता है ना सरकार का, वो आखिरी कील हम लोग ठोकने के जा रहे हैं। और ये जो सरकार है ये अपना आखिरी दिन गिन ले, ये अपना आखिरी दिन गिन ले। इसे ये घमंड हो गया है कि नहीं, हम लोग चाहे थे कि नहीं, हम लोग अपना अपना माटी का पुत्र को जो है सो हम लोग शासन देंगे, मतलब उसको सत्ता देंगे तो वो हमारे साथ अन्याय अन्याय करेगा। लेकिन ये जस्ट उल्टा हो गया। आज जो है सो अन्याय करने पे तुली हुई है सरकार। अगर अमिताभ चौधरी बेलगाम है तो उसको लगाम लगाने का काम किसका है? वो लगाम लगाने का काम है उस सरकार का, लेकिन सरकार खुद उसको तिजोरी दे दी है, उसको सब कुछ दे दी है। इसलिए मेरा यही मांग है राज्यपाल महोदय से, शासन से, प्रशासन से कि ये जो jpsc है उसका सीबीआई की सीबीआई से जांच हो और छात्रों के साथ अन्याय हो, न्याय हो, अन्याय नहीं करे ये सरकार। पिछली बार जिस तरीके से हम लोगों ने रघुवर दास को इसी धरती से उखाड़ फेंका था, इसी धरती से, ये जो धरती है उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल का, इस धरती ये धरती में बहुत ताकत है। यहाँ पे छः जिला को प्रभावित करने की, की क्षमता हम लोगों में है यहाँ से। और पिछली बार आप देख लीजिए पूरी तरीके से पूरी तरीके से भाजपा साफ हो गया। गिरिडीह में भाजपा साफ, चतरा में भाजपा साफ, रामगढ़ में भाजपा साफ, समर्थित साफ।
हजारीबाग में देख लीजिए कहानी, कोडरमा में कहानी देख लीजिए। इसलिए इस बार
तो बस यही है कि यदि यहाँ पे देखा जाए तो इन सभी छात्रों के विषय पर काम किया जाए और इन सभी छात्रों के जो डिमांड है, जो मांग है, उसको पूरा किया जाए तो शायद सरकार की जो सोच है वो बेहतर हो पाएगा। तो यहाँ पे हम और सारे स्टूडेंट से बात करना चाहेंगे, क्या कहेंगे आप इस विषय?
जैसे कि कई दिनों से हम देख रहे हैं कि हेमंत सरकार जब भी जाते हैं, कहीं भी जाते हैं तो बोलते हैं कि नौकरी काहे के लिए करते हैं, पैसा कमाने के लिए। तो हम उनसे एक प्रश्न पूछते हैं कि नौकरी अगर आठ दिसंबर आठ दिसंबर को जो हुआ था, जनरल बिपिन रावत के जो शहीद हुए, उन्होंने क्या पैसा कमाने के लिए अपने प्राणों को निछावर कर दिया? और जो ब्रिटिश सरकार में सुभाष चंद्र बोस क्रांतिकारी नेता थे, उन्होंने ब्रिटिश सरकार में आई सी एस के पास किया था, तो लेकिन वो आई सी एस की नौकरी इस्तीफा दे करके और भारत को आज़ादी देना दिलाने के लिए उन्होंने कूद पड़े। क्या वही वही नेता है जो पैसा कमाने के लिए नौकरी करते हैं? हाँ, हमें पता है कि पैसा कमाने के लिए भी नौकरी करते हैं, लेकिन हम अपने सारा समय निकाल देते हैं, लेकिन आदमियों को भी तो, हमारे परिवार को भी सुख सुविधा, परिवार को भी आजीविका को पालन करने के लिए नौकरी चाहिए, पैसा चाहिए। लेकिन हम ये भी बताते हैं कि सामाजिक प्रतिष्ठा के लिए भी हम लोग नौकरी करते हैं। इस संसार में आए हैं तो छोटा सा हम अपना भी योगदान दे करके जाएँ। ऐसा नहीं है कि हम लोग केवल पैसा ही कमाने के लिए नौकरी करते हैं, नहीं, देश को आगे बढ़ाने के लिए करते हैं। क्या सुभाष चंद्र बोस पैसा कमाने के लिए करते थे? भगत सिंह जो थे, भगत सिंह में कम ही उम्र में अपने प्राणों की निछावर दे दी, उन्होंने क्या पैसा कमाने के लिए ऐसा करते थे? नहीं, जबकि हम अपने करते हैं कि हाँ, कहीं भी सिस्टम को सुधारा जा सके। अगर राज्य सरकार से ऐसा नहीं होता तो jpsc और जे एस एस सी का सारा कंबाइंड परीक्षा केंद्र सरकार को सौंप दिया जाए, राज्य सूची से हटा करके संघ भर्ती सूची में शामिल कर दिया जाए। अगर नहीं होता है तो संघ सूची में कर दिया जाए, उससे अच्छा होगा। क्या यू पी एस सी यू पी एस सी हर एक बार लेती है एग्जाम। वही झारखंड का झारखंड पंद्रह दिसंबर को स्वतंत्र हुआ था, लेकिन वही छत्तीसगढ़ और उत्तराखंड एक नवंबर एक नवंबर को हुआ था, और जबकि झारखंड पंद्रह नवंबर को हुआ था। उत्तराखंड कहाँ पहुँच गया और छत्तीसगढ़ कहाँ पहुँच गया, ये भी ध्यान रखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम लोग नौकरी केवल पैसा कमाने के लिए करते हैं। और हाँ, हेमंत सरकार के ये भी है कि जो बाहर बाहर विदेशों को पलायन कर जा रहा है अपने अपने रोजगार के लिए, उसको दिया जाए कि झारखंड में उसको मुर्गी पालन किया जाए, उसको पशुपालन के लिए दिया जाए, ना कि हम लोग स्टूडेंटों को नहीं दिया जाए। स्टूडेंट या पी एच डी करके बैठे हुए हैं, पी जी करके बैठे हुए हैं, संघर्षशील स्टूडेंट है, मेहनती स्टूडेंट है, नेट क्वालिफाई है, जे आर एफ क्वालिफाई है, लेकिन ये सब नौकरी करने के लिए मुर्गी पालन और सैलून खोलने की नहीं किया। अभी ग्यारह दिसंबर को यही हजारीबाग में बोला गया था कि सैलून खोलेगा कोई, मुर्गी पालन करेगा कोई, अंडा पालन, अंडा रुपया छः रुपया पीस दे रहा था, तो ये किया जाए कि जो विदेशों को पलायन कर रहा है उसे उसे दिया जाए। ग्रामीण पृष्ठभूमि में जो स्टूडेंट बिलोंग करते हैं, जिसका उम्र खत्म हो गया, उसे दिया जाए, ना कि हम लोग अभी नए युवक है, नए युवक है, नए।
तो यहाँ पे बस मैं यही कहना चाहूँगा, इस युवाओं को क्रांति ना करना पड़े, इस युवाओं को आंदोलन ना करना पड़े, तो बहरी और गूंगी सरकार, हेमंत सोरेन की सरकार, हम भी इन सारे युवाओं के साथ बस आपसे यही निवेदन करेंगे कि जो भी आपके तरफ से गलती हुई है उसको स्वीकार करें और सातवीं से दसवीं का jpsc है उसको रद्द करें और बेहतरीन तरीके से एग्जाम लें ताकि झारखंड का विकास हो सके। तो ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, इन सारे युवाओं के साथ एक नए उम्मीद, एक जोश, एक उत्साह के साथ से safar naya Bharat से नए झारखंड और नए भारत की कामना करते हुए श्याम कुमार के साथ मैं आनंद वर्मा। जय हिंद, जय झारखंड, जय जोहार।